क्या हो अगर सूरज एक्स्प्लोड हो जाए जी हाँ ठीक ऐसे ही अपने कैलेंडर सेट कर लें क्योंकि वैज्ञानिकों को लगता है कि उन्होंने पता लगा लिया है कि सूरे कब मरेगा वैसे तो हमें वास्ताव में चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमारा जलता सूरे अभी भी बहुत छोटी उम्र का और जवान माना जाता है इसलिए हमारी पीड़ी के लिए सब कुछ ठीक है विसे सग्यों का मानना है कि सूरे के पास जीवन के लगभग पांच अरव वर्स शेश है पर अगर हमें मानव जीवन को बचाना है तो जल्द एक नया ग्रह खोजना होगा क्योंकि सूरे के फटने से पहले ही धरती परिस्तितियां बिगड़ चुकी होगी इस ब्रहमान में जिस भी चीज का जन्म हुआ है उसे कभी न कभी तो मर नहीं है और सूरज भी आज से पांच बिलियन साल बाद जिंदा नहीं रहेगा लेकिन इतने विशाल सूरज का अंत कैसे होगा थोड़ा सब्र करिए सारी बाते बताएंगे लेकिन हमें सब्सक्राइब करने के बाद जल्दी से बेल बटन को दबाईए और अपनी नौलेज को बढ़ाईए हमारे सोलर सिस्टम में अजीबों गरीब घटनाएं होती रहती हैं जैसे जब तक इक्सप्लोशन से फट जाएगा जब हमारा सन अपने अंतिम चरन में होगा तो इसका सारा हाइड्रोजन खत्म होकर हीलियम में बदल चुका होगा रडियेशन प्रेशर के घटते ही ग्रैविटी इतनी बढ़ जाएगी कि अंदर मौझूद सुर्य का कोर सिकूडना सुरू कर देगा तेमपरिचर के और बढ़ने के बाद अब हीलियम भी कार्बन में बदलने लगेगा कार्बन बनने के बाद इसके खत्म होने की प्रकिरिया भी बड़ी तेजी से होने लगेगी कार्बन के फ्यूजन के बाद ऑक्सिजन नियॉन और मैगनेशियम जैसे तत्यों ब लेगी सिलिकॉन फ्यूजन के दौरान हमारे सूरी का कोर बुरी तरह से सिकुड़ चुका होगा और टेमप्रेचर भी लगवक तीन अरब डिगरी सेलसियस तक पहुंच जाएगा सिलिकॉन फ्यूजन के चलते अब हमारे सूरी में प्रेशर कम हो जाएगा और भारी तत्व जैसे के कोबैल्ड, निकल और आयरन बनना शुरू हो जाएगे पर ये सभी तत्व इतने स्टेबल होंगे कि आगे किसी भी प्रकार का फ्यूजन रियक्शन नहीं होगा इसके बतले में ग्राविटी के जबर्जस खिचाओ के चलते हमारे सूरी का घना कोर ढहने लगेगा और फिर होगा एक बेहत जोरदार धमा का, हमारा सूरी अब सुपरनुवा धमा का कर चुका होगा इस दोरान अन्यंतरित फ्यूजन के चलते कई इलेक्ट्रोन प्रोटोन से मिलकर नूट्रोन बनाकर उर्जा छोड़ना शुरू करेंगे यह फ्यूजन रियक्शन करीब 10 सेकेंड तक चलेगा जिसमें करीब 1044 जूल्स की भारी भहिंकर उर्जा निकलेगी यह उर्जा मैटर और एंटी मैटर से बने हुए शनी ग्रहों के टकराने से निकलने वाली उर्जा के बराबर होगी और यकीन मानिये यह वाकई में बहुत जादा है बात कर एक cosmic rays की radiation energy की, तो ये सबसे पहले कुछ समय बाद ही बाहरी सता पर आएगी, यानि इसे बाहर निकलने में समय लगेगा, जिसके बाद ये light की speed से सब कुछ नस्ट करते हुए पृत्वी से टकराएगी, पृत्वी का atmosphere, समुद्र और इसका पूरा हिस्सा in radiation की वज़े स बुरी तरह से जुलस चुका होगा, इसके ठीक बात ही तारे का matter बहुत तेज गती से पृत्वी पर बची खुची तबाही मचाना सुरू करेगा, अग पूरी पृत्वी नस्ट हो चुकी होगी, ऐसे में जीवन की कलपना करना बेवकूफी ही होगी, खास बात ये है कि अपना काम कर चुके होगे, रेडियेशन्स को पृत्वी पर आने में कुछ समय तो लगेगा, पर ये न्यूट्रिनो पार्टिकल सबसे पहले सूपर नुव धमाके से निकल कर पृत्वी पर विनाश करना शुरू कर देंगे,